एपिसोड स्टार्ट होती है और हम देखते हैं गोल्डन बेहमत जो कि हाइड्रोजन बॉम्ब से घायल हो गया था, इसलिए वो अपने जख्म को हील करने लगता है। उसका हॉर्न काफी ज्यादा ग्लो करने लगता है क्योंकि गोल्डन बेहमत ऑस्ट्रेलिया लेवल को अचीव कर चुका था और वो गुस्से में आकर चारों तरफ अटैक करने लगता है। ये अटैक किसी बॉम्ब एक्सप्लोजन जैसा था। इधर कमांडर जिया कहते हैं, इस बीस्ट पे हाइड्रोजन बॉम्ब का कुछ भी असर नहीं हुआ, इसलिए हमें जल्द से जल्द कुछ करना होगा, वरना ये पूरे वर्ल्ड को ही डिस्ट्रॉय कर देगा। तभी स्क्रीन पे एक नोटिफिकेशन आती है। मास्टर होंग बताते हैं, एआई सिस्टम से हमें एक वीडियो फुटेज मिली है जिसमें साफ गोल्डन बेहमत के मूवमेंट का पता लगाया जा सकता है और वीडियो फुटेज के अकॉर्डिंग गोल्डन बेहमत घायल होने के बाद हक्का किंगडम की ओर गई है। इधर Luo Feng भी काफी तेजी से मदरशिप की ओर बढ़ रहा था। बबाता उसे बताती है, गोल्डन बेहमत पाँच मिनट से भी कम समय में हक्का किंगडम तक पहुंच जाएगा और तुम्हारे जियांगनन बेस सिटी से उसे जाने में और भी आसानी होगी। इससे Luo Feng को काफी गुस्सा आता है। तभी उसे अपने फैमिली की याद आती है और वो फौरन अपने डैड को कॉल करता है और कहता है, आप सब फौरन ग्रेविटी रूम में चले जाइए और जब तक मैं वापस ना आऊं आप सब बाहर मत आना, मैं आकर सारी चीजें एक्सप्लेन करूंगा। इतना कहकर वो कॉल कट कर देता है और उस स्पेसशिप को स्कैन करके आगे बढ़ने लगता है और कहता है, अगर सच में गोल्डन बेहमत हक्का किंगडम में एंटर करेगी तो वो सबसे पहले बेस सिटी को डिस्ट्रॉय करेगी, जिससे वो पूरा किंगडम ही वीक हो जाएगा। इसलिए जल्द से जल्द मुझे एक ऐसा वेपन ढूंढना होगा जिससे गोल्डन बेहमत को किल किया जाए। और वो बबाता से पूछता है और वो बबाता से पूछता है, क्या तुम्हें कोई क्लू मिली कि इस स्पेसशिप में वेपन किस साइड है? दूसरी तरफ बबाता उस स्पेसशिप को स्कैन करके रिसर्च कर रही थी। वो कहती है, इस उनके सीक्रेट कैबिन में जरूर कोई डेडली वेपन होगा। और Luo Feng स्पेसशिप में एंटर करता है और स्कैन करते हुए आगे बढ़ता है, जहां उसे एक सीक्रेट शिप मिलती है। असल में ये र्यून नंबर ट्वेल्व है। बबाता भी वहां आकर सारी चीजों को स्कैन करने लगती है। तभी उसे याद आता है कि ये तो वही स्पेसशिप है जिसे उसके मास्टर ने बस एक ही मूव में पूरे स्टार फ्लीट को डिस्ट्रॉय कर दिए थे और ये उसी स्पेसशिप का रिकेज है। ये ब्लैक ड्रैगन माउंटेन शिप है और इसका कंस्ट्रक्शन कॉस्ट इस पूरे मदरशिप से भी ज्यादा एक्सपेंसिव है। ये काफी एडवांस और स्टैंडर्ड वेपन है। इवन कि तुम इसे ऑस्ट्रेलिया लेवल सेवन और एट को भी किल कर सकते हो। Luo Feng उस वेपन को देखने लगता है और कहता है, क्या सच में ये टैंक ऑस्ट्रेलिया लेवल को किल कर सकती है? इधर बबाता एआई सिस्टम को कंट्रोल करके शिप के इंटीरियर डिफेंस सिस्टम को ओपन कर देती है और इस सिस्टम को ब्रेक करना काफी रिस्की है। फिर वो दोनों डिफेंस सिस्टम में एंटर करते हैं, जहां उसे एक डोर मिलती है। बबाता उसे भी ओपन कर देती है। फिर मेन एंट्रेंस पे काफी पावरफुल लेजर लाइट जलता है। बबाता उसके बारे में रिसर्च करने लगती है। Luo Feng भी स्कैन करता है और कहता है, ये एंट्रेंस तो काफी नैरो है और यहाँ काफी सारे लेजर इमिटर्स हैं और इसी वजह से अर्थ के कई सारे मास्टर यहाँ आकर मर गए, पर मुझे इस एंट्रेंस को क्रॉस करना होगा। और वो एक फ्लाइंग नाइफ को एंटर करके देखता है। जैसे ही वो फ्लाइंग नाइफ लेजर के कांटेक्ट में आती है, सारे लेजर स्ट्राइक उसे वापस फेंक देते हैं। इससे Luo Feng को अंदाजा हो जाता है कि ये लेजर स्ट्राइक कितना पावरफुल है। वो कहता है, ये लेजर तो अर्थ के सबसे पावरफुल लेजर कैनन से भी पावरफुल है। बबाता बताती है, Luo Feng तुम्हें इस लेजर को डॉज करके उस गेट को ओपन करना है, तभी हम अंदर जा पाएंगे। और ये पूरा केबिन येट्रियम मेटल से बनी है।
मतलब कि इसे सिर्फ कॉस्मिक लेवल के वॉरियर ही डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। इवन कि तुम्हारे मास्टर होंग भी यहाँ आ गए तो वो भी इसे डिस्ट्रॉय नहीं कर पाएंगे। Luo Feng पूछता है, क्या हम इसे रेड मिक्स कॉपर से डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते? बबाता कहती है, रेड मिक्स कॉपर से ब्रेक करना तो पॉसिबल है, पर तुम्हारे करंट पावर से तुम ऐसा नहीं कर सकते। Luo Feng कहता है, तो अब हम क्या करें? बबाता कहती है, इस गेट को ब्रेक करने के लिए मेरे पास एक प्लान है, और वो एक डिस्क गैजेट निकालती है। Luo Feng पूछता है, ये क्या है और इसे हम गेट ओपन कैसे कर सकते हैं? बबाता कहती है, इसे जायंट पावर टॉप कहते हैं और इससे बबाता स्पेसक्राफ्ट को रिपेयर करती थी। वो कहती है, बस तुम्हें जाकर इसे उस गेट के बीच में रख देना है। Luo Feng उस टॉप को लेता है और कहता है, मैं मोयुन वाइन के डिफेंसिव पावर, बैटल आर्मर और हेवनली माउंटेन शील्ड बनाकर इस लेजर को क्रॉस करूंगा। मुझे नहीं पता कि मैं इस लेजर अटैक को क्रॉस कर पाऊंगा या नहीं, पर फिर भी मुझे ट्राई करना होगा। और वो शील्ड बनाकर एंटर करता है, जहां वो सभी लेजर स्ट्राइक बहुत ही फास्ट Luo Feng पे अटैक करने लगती है और Luo Feng उसे डॉज कर रहा था। फिर वो हेवनली माउंटेन शील्ड से सारे लेजर स्ट्राइक से बचता है, पर वो अटैक बहुत ही पावरफुल था। Luo Feng उसे ज्यादा देर तक हैंडल नहीं कर पाता है और वो लेजर स्ट्राइक Luo Feng को पीछे फेंक देती है। Luo Feng कहता है, ये लेजर स्ट्राइक वाकई में काफी पावरफुल है, ये तो किसी को एंट्रेंस तक जाने ही नहीं देती है। बबाता बताती है, Luo Feng ये लेजर स्ट्राइक पूरे चैनल पे ही फोकस करती है और जो कोई भी इस चैनल में एंटर करता है सारे लेजर स्ट्राइक उस पर टारगेट करके अटैक करते हैं, इसलिए इसमें एंटर करना काफी मुश्किल है और अगर एक टारगेट हुआ तब तो बिल्कुल ही इम्पॉसिबल है और एक ही समय पे दो टारगेट हुआ तो कुछ चांस है। Luo Feng समझ जाता है कि ये कैसे वर्क करता है। बबाता बताती है, माउंटेन शील्ड को तुम काफी सारे ब्लेड्स में कन्वर्ट कर दो, इससे ये लेजर एक जगह पे कंसंट्रेट नहीं हो पाएगी, जिससे हम इसे डॉज कर पाएंगे। Luo Feng ऐसा ही करता है। सबसे पहले वो टॉप टूल को काफी सारे फ्लाइंग नाइफ से प्रोटेक्ट करके एंटर करता है और वो टॉप सक्सेसफुली उस गेट में इंसर्ट हो जाती है। ये देखकर बबाता खुश हो जाती है और वो उस टूल को एक्टिवेट करके गेट ओपन करती है और जैसे ही गेट ओपन होता है लेजर स्ट्राइक को पता चल जाता है कि कोई तो एंटर किया है, इसलिए वो सभी उस टूल पे स्ट्राइक करते हैं। बबाता कहती है, एआई सिस्टम को पता चल गया है कि गेट ओपन हो चुका है। Luo Feng अब तुम्हें जल्दी से इसे क्रॉस करना होगा। Luo Feng फौरन ही माउंटेन शील्ड को काफी सारे ब्लेड्स में ब्रेक कर देता है, जिससे सारे लेजर स्ट्राइक बिछड़ जाते हैं। इसी बीच Luo Feng बहुत ही फास्ट उस चैनल को क्रॉस करता है और वो गेट धीरे धीरे बंद हो रही थी। बबाता कहती है, Luo Feng जल्दी करो, अगर ये गेट बंद हो गई तो हमारे पास कोई भी चांस नहीं होगा। Luo Feng फ्लाइंग शटल की मदद से सारे लेजर को डॉज करके चैनल को क्रॉस करता है। इधर बबाता उस गेट को बंद होने से रोकने की कोशिश कर रही थी और जैसे ही वो गेट बंद होने वाला था तभी Luo Feng फौरन ही गेट के अंदर चला जाता है। Luo Feng बिल्कुल ही नर्वस हो गया था, पर आखिरकार वो दोनों अंदर आ चुके थे। Luo Feng क्लाउड वाइन से कहता है, इतने डिफिकल्ट सिचुएशन में लेजर स्ट्राइक से बचाने के लिए तुम्हारा शुक्रिया और मैं तुम्हें इसके लिए ज्यादा खाना दूंगा। ये सुनकर क्लाउड वाइन भी खुश होता है। बबाता कहती है, अब हमें जल्दी से कमांड रूम में जाना होगा, तभी हम जान सकते हैं कि हम एआई डिफेंस रूम में कैसे एंटर करेंगे।
और वो दोनों आगे बढ़ते हैं। तभी वहाँ अलर्ट सायरन बजता है। आगे हम देखते कमांड रूम में वहाँ बहुत ही एडवांस रोबोट होता है, साथ ही एक पर्सन होता है और एआई सिस्टम को पता चल गया था कि कोई इंसान जो कि प्लेनेटरी लेवल का है वो इस शिप में एंटर किया है और सारे एआई रोबोट को कमांड मिलता है कि उसे किल करना है और वहाँ से एक काफी हाईटेक रोबोट निकलता है। दूसरी तरफ Luo Feng काफी अलर्ट होकर आगे बढ़ रहा था और उस स्पेसशिप की एआई सिस्टम Luo Feng को डिटेक्ट कर लेती है और सारे रोबोट को Luo Feng का इन्फॉर्मेशन शेयर कर देती है। तभी उस केबिन से वो सभी रोबोट बाहर निकलते हैं। बबाता बताती है, Luo Feng तुम्हारे पीछे तीन रोबोट बहुत ही तेजी से आ रहे हैं, उनका कोई भी सिग्नल नहीं दिख रहा है, पर मैं उन्हें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक से डिटेक्ट कर सकती हूँ। ये तीनों इस शिप के प्रिवेंशन रोबोट है। मुझे उम्मीद नहीं थी कि ये शिप करीब आठ लाख सालों से डूबी हुई है और अभी तक इसकी एआई रोबोट सही पोजीशन में है। ये तो काफी अजीब है कि इस शिप के पास अभी भी मशीन को मेंटेन करने की एबिलिटी है। तभी वहाँ तीन रोबोट आते हैं और Luo Feng को स्कैन करने लगते हैं। वो तीनों एक साथ Luo Feng पे अटैक करने के लिए आगे बढ़ते हैं। Luo Feng फर्स्ट रोबोट को आर्मर से रोक लेता है, तभी दूसरा रोबोट अटैक करने आता है। Luo Feng उसे स्वॉर्ड से डिफेंड करता है, पर वो रोबोट बहुत ही पावरफुल था। वो Luo Feng को घसीट कर पीछे ले जाता है। Luo Feng गुस्से से फ्लाइंग नाइफ से अटैक करता है, तभी दूसरा रोबोट आर्मर से बचने की कोशिश करता है, पर Luo Feng साइकिक पावर का यूज करके उसे दूर कर देता है। इधर फ्लाइंग नाइफ से उस रोबोट को कुछ भी नहीं होता है। फिर वो बॉट Luo Feng पे बहुत ही पावरफुल अटैक करता है, जिसे Luo Feng बहुत ही मुश्किल से डिफेंड कर पाता है। आगे Luo Feng बहुत ही पावरफुल स्वॉर्ड अटैक करता है, पर इतने पावरफुल अटैक से उन रोबोट को कुछ भी नहीं होता है, क्योंकि ये बॉट येट्रियम मेटल से बनी है और वो Luo Feng को एक किक मारकर काफी दूर फेंक देता है। उसी दौरान दूसरा बॉट अटैक करता है, पर Luo Feng उसे डॉज कर लेता है और ऐसा करके वो तीनों रोबोट एक एक करके Luo Feng पे अटैक कर रहे थे, जिससे Luo Feng बहुत ही मुश्किल से बच रहा था। आगे Luo Feng बहुत ही गुस्से से एक बोट को उठाकर फेंक देता है, पर इतने में ही वो दोनों बोट आ जाते हैं और वो Luo Feng को पीटने लगते हैं। वो सभी रोबोट Luo Feng पे भारी पड़ रहे थे, इसलिए Luo Feng डिफेंस के लिए माउंटेन शील्ड का यूज करता है और एक पावरफुल किक मारकर उन दोनों को भी काफी दूर फेंक देता है और फौरन ही ड्रिलिंग कोन बनाकर एक बॉट पे अटैक करता है। ड्रिलिंग कोन उस बॉट को ड्रिल नहीं कर पाता है, पर वो बॉट नीचे लेटा ही रह जाता है। तभी Luo Feng उन दोनों को हैंडल करता है। इधर वो बॉट वापस से खड़ा हो जाता है। ये देखकर Luo Feng हैरान होता है और कहता है, अब तो मुझे रेड मिक्स कॉपर को यूज करना होगा, वरना मैं इन्हें कभी भी डिफीट नहीं कर सकता। और वो रेड मिक्स कॉपर से अटैक करता है और वो रेड मिक्स कॉपर से अटैक करके दो बॉट को नीचे गिरा देता है और एक को बहुत ही पावरफुल किक मारता है। पर इतने सारे पावरफुल अटैक के बावजूद वो सभी बॉट अभी भी फाइट करने के लिए रेडी थे। Luo Feng हैरान होता है कि रेड मिक्स कॉपर से अटैक करने के बावजूद सिर्फ उस पे एक मार्क आई है, ये तो वाकई में बहुत ही पावरफुल है। इधर बबाता वो सभी रोबोट के बारे में रिसर्च कर रही थी। वो बताती है, ये सभी बॉट येट्रियम मेटल से बने हैं, तो इन्हें डिस्ट्रॉय कर पाना बहुत ही मुश्किल है। तभी वो सभी बॉट्स फिर से फैंग पे अटैक करने के लिए आगे बढ़ते हैं। Luo Feng कहता है, ये फाइट करने का सही वक्त नहीं है, इसलिए Luo Feng उनसे बचकर भागता है। वो बॉट्स बहुत ही फास्ट Luo Feng का पीछा करते हैं। फैंग पूछता है, बबाता ये तीनों रोबोट इंडिविजुअल माइंड के हैं, और एआई सिस्टम की तरफ से इन सबको मुझे किल करने का ऑर्डर मिला है, तो क्या तुम्हारे पास कोई आइडिया है, क्या तुम इसे रोक सकती हो? बबाता कहती है, मैं इनको रोकने की कोशिश कर रही हूँ, बस थोड़ा सा वेट करो। और बबाता इस एआई सिस्टम को क्रैक करने में लगी थी। दूसरी तरफ Luo Feng उन सबसे बचकर भाग रहा था, तभी वो बॉट Luo Feng के सामने आकर अटैक करता है, पर Luo Feng उसे डॉज करके रेड मिक्स कॉपर से अटैक करता है, साथ में क्लाउड वाइन का यूज करता है, पर फिर भी वो बॉट Luo Feng पे भारी पड़ रहे थे। Luo Feng बबाता से हेल्प मांगता है, पर बबाता एआई सिस्टम को क्रैक करने में लगी थी। वो कहती है, तुम घबराओ मत, बस थोड़ा सा और वेट करो, बस होने ही वाला है। तब तक Luo Feng किसी तरह से उन सबको डॉज करता है, पर अब वो आखिरी जगह पे आ गया था, वहाँ से उसे कोई भी रास्ता नहीं दिखता है। इतने में वो सारे बॉट्स वहाँ आ जाते हैं और तीनों एक साथ Luo Feng पे अटैक करते हैं। इसी दौरान बबाता सिस्टम को क्रैक कर लेती है, जिससे वो बॉट्स वहीं पे रुक जाते हैं। Luo Feng को समझ नहीं आता है कि आखिर ये बॉट रुक क्यों गए हैं। बबाता वहाँ आती है और कहती है, अब ये रोबोट मेरे कंट्रोल में है, मतलब कि ये रोबोट्स अब हमारी है। और वो उसे कमांड देकर कमांड रूम ओपन करने को कहती है। Luo Feng मन ही मन सोचता है, मुझे नहीं लगता कि ये रोबोट्स गोल्डन बेस से फाइट करने में इनफ हैं। फिर वो रोबोट स्कैन करके कमांड केबिन को ओपन कर देते हैं। Luo Feng अंदर और भी कई सारे रोबोट्स को देखता है। बबाता उन रोबोट को स्कैन करने लगती है और कहती है, अब यहाँ कोई भी खतरा नहीं है। Luo Feng लगातार उन एडवांस रोबोट को देख रहा था। बबाता उसे बुलाती है और कहती है, देखो ये इस पर्सन की मिलिट्री ड्रेस है। Luo Feng उसे काफी गौर से देखता है, वो उसका फेस देखना चाहता था और जैसे वो उसे टच करता है, बबाता कहती है, इसे टच मत करना, ये डेड बॉडी लाखों साल से ऑक्सीजन के कांटेक्ट में नहीं आई है, इसलिए ये फौरन ऑक्सीडाइज होकर डिसअपेयर हो गई। Luo Feng पूछता है, ये सब किस टाइप की एलियन स्पीसीज है? बबाता कहती है, ये सब स्पेशल रोबोट्स हैं, इन्हें क्विक सिल्वर गार्ड कहते हैं और ये येट्रियम मेटल से भी वैल्यूएबल क्विक सिल्वर मेटल से बने हैं। ये ह्यूमन से कई ज्यादा इंटेलिजेंट हैं। ये बिल्कुल ही रियल पर्सन जैसा है। इसका बॉडी बिल्कुल ही वाटर जैसा रिएक्ट करता है। इवन कि ये मास्टर के अटैक को भी बड़े ही आसानी से डॉज कर पाता है। वाकई में ये काफी कमाल की बॉडीगार्ड है। तभी सिस्टम से एक नोटिफिकेशन आती है। Luo Feng पूछता है, क्या ये यूनिवर्सल लैंग्वेज है? बबाता कहती है, घबराने की कोई बात नहीं है, यहाँ की एआई सिस्टम काफी इंटेलिजेंट और एडवांस है। आगे वो Luo Feng को एक बीकॉन इंसर्ट करने को कहती है, जिससे वो इस एआई सिस्टम को 30 मिनट में हैक कर सकती है और अब से ये ब्लैक ड्रैगन शिप हमारा हुआ। तभी एआई सिस्टम वार्निंग अनाउंसमेंट करती है कि उनके सिस्टम पे कोई अटैक कर रहा है और वो 30 सेकंड के अंदर पासवर्ड एंटर करने को कहती है, वरना ये सिस्टम खुद को डिस्ट्रॉय कर लेगी। बबाता भी घबरा जाती है। वो कहती है, इस शिप के ओनर काफी बुरा है, वो पहले ही सेल्फ डिस्ट्रक्ट को लगा चुके थे। Luo Feng पूछता है, क्या तुम्हारे पास कोई तरीका है? बबाता फौरन ही उसे हैक करने की कोशिश करती है, पर टाइम बहुत ही कम था, इसलिए वो ऐसा करने में नाकाम रहती है और ऐसा ही काउंटडाउन चलता है। और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पे खत्म होती है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाले एपिसोड्स आपसे मिस ना हो।